Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. में अमरजीत। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं प्रधान प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। प्रधान प्राथमिक शिक्षक का मतलब होता है कि प्राथमिक विद्यालय में प्रिंसिपल के लिए। तो यहाँ पर जो है कल ही इसका विज्ञापन जारी कर दिया गया था। टोटल पोस्ट जो हैं आपके हैं चालीस हज़ार पाँच सौ छः, जो कि ये आपके पोस्ट फॉर्म निकले हैं, विज्ञापन जारी हुआ है बिहार स्टेट में। तो इसके बारे में हम कंप्लीट जो है बात करने वाले हैं कि योग्यता जो है वो क्या होनी चाहिए। और यहाँ पर हम प्रिंसिपल के लिए बात किए तो आपको पता है कि एक्सपीरियंस जो है तो वो पक्का लगेगा ही, तो कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इसके बारे में हम बात करेंगे। और सबसे बड़ा क्वेश्चन जो यही होता है कि जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो जो है इसमें एलिजिबल हैं कि नहीं एलिजिबल हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे फॉर्म आपको किस तरीके से भरना है और इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका मेरिट के बेस पर होता है या फिर एग्जामिनेशन के बेस पर होता है। यहाँ पर जो है कंप्लीट जो है हम बात करने वाले हैं। और आपको पता है कि जो कोई भी स्टेट हो या चाहे आपकी प्रिंसिपल की वैकेंसी हो या फिर टीचर की हो, चाहे वो आपके पीआरटी की हो या फिर मिडिल में हो, आपको जो है वो टेट मतलब टेट या जिसे हम शिक्षक पात्रता परीक्षा कहते हैं, तो वो आपको जो है कंपलसरी है। तो क्या यहाँ पर जो वैकेंसी आपके बिहार में है तो क्या CTET वाले जो हैं वो कैंडिडेट एलिजिबल हैं कि नहीं एलिजिबल हैं, यहाँ पर जो है कंप्लीट बात करेंगे। फॉर्म आपको किस तरीके से भरना है, आरक्षण की प्रक्रिया क्या है और आरक्षण बिहार की बात करें तो सबसे ज़्यादा आपको पता है कि बिहार में थोड़ा सा महिलाओं के लिए अलग तरीके से रिजर्वेशन दिया जाता है। तो क्या है इसका प्रोसेस, इसके बारे में जो हम डिटेल में जो है बात करने वाले हैं। ज़्यादा टाइम हम यहाँ पर नहीं लेंगे और यहाँ पर जो है कम समय में ही जो है वो खत्म करेंगे। तो यहाँ पर जैसे क्या है कि आप BPSC के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर देख सकते हैं। टोटल तीन जो है वो पीडीएफ आपको देखने को मिलेगा। एक पीडीएफ में जो है वो आपके विज्ञापन, मतलब ये जो आपका पीडीएफ है एक पीडीएफ में ये हो गया, बाकी दूसरे पीडीएफ में जो है वो आपको देखने को मिलेगा कंप्लीट टोटल इन्फॉर्मेशन जो है वो क्या है, जो कि आपके सात पेज के हैं, तो वो जो है आपके एक पेज में देखने को मिलेगा, दूसरे पेज में, बाकी तीसरे पेज में आपको देखने को मिलेगा कि आपको फॉर्म और रजिस्ट्रेशन का स्टेप वाइज जो है किस तरीके से भरा जाएगा। वो जो है वो टोटल तीन पीडीएफ जो है वो डाउनलोड आप करके जो है वो पढ़ भी सकते हैं। बाकी जो तीनों पीडीएफ हैं वो हम अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दिए हैं, तो टेलीग्राम का लिंक कमेंट बॉक्स में रहेगा, तो वहाँ से भी आप जाकर जो है वो पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर जो बताया गया कि BPSC की कल ही जो है इसका विज्ञापन जारी हो गया, तो और यहाँ पर बताया गया कि विज्ञापन संख्या इतना बिहार के बिहार के अंतर्गत जो है वो आपके विद्यालयों में प्रधान प्रधान शिक्षक के जो टोटल पोस्ट हैं चालीस हज़ार पाँच सौ छः, तो यहाँ पर चालीस हज़ार पाँच सौ छः हैं। और यहाँ पर बताया गया कि प्राथमिक विद्यालयों में जो है प्रधान शिक्षक के मतलब प्राथमिक विद्यालय में प्रिंसिपल के लिए जो है वो आपकी वैकेंसी निकाली गई है। और यहाँ पर जो फॉर्म भरने का डेट है वो आपका अट्ठाईस तारीख तीसरा महीना दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी लास्ट डेट यहाँ पर बताया गया कि चौबीस चार दो हज़ार बाईस को। और यहाँ पर जो है इसके बारे में कंप्लीट आप BPSC की official website B P S C dot N I C dot in पर जो है आप जाकर कंप्लीट जो है पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया कि फॉर्म भरने से पहले जो है आप जो नोटिफिकेशन है वो कंप्लीट जो है आप पढ़ लें ताकि कोई जो है वो आपको दिक्कत ना हो। फिर यहाँ पर जो बताया गया है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर बताया गया कि शिक्षा विभाग द्वारा इतने पदों पर चालीस हज़ार पाँच सौ छः पदों पर जो है वो विज्ञापन जारी किया गया। और यहाँ पर बताया गया कि जो फॉर्म भरेगा कैंडिडेट सुयोग्य भारत का नागरिक हो तथा बिहार राज्य का जो है वो मूल निवासी हो। तो यहाँ पर जो है वो आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया कि बिहार राज्य का जो है वो मूल निवासी हो, मतलब अदर स्टेट के कैंडिडेट जो फॉर्म भरना चाहते थे, कहीं ना कहीं टोटल पोस्ट चालीस हज़ार पाँच सौ छः है, तो कहीं ना कहीं सब लोग चाहते थे कि क्या इसका मतलब क्या है इसका प्रोसेस। तो देखिए जो बिहार के कैंडिडेट है वहीं जो है सिर्फ इसमें फॉर्म भर सकते हैं, बाकी अदर स्टेट के कैंडिडेट जो हैं वो इसके लिए एलिजिबल जो है वो नहीं है। बाकी यहाँ पर जो है आपके टोटल पोस्ट जो है चालीस हज़ार पाँच सौ छः, इसमें रिजर्वेशन का प्रक्रिया जो है वो बताया गया कि जो टोटल आरक्षण, आरक्षण की जो कोटि है टोटल श्रेणीवार है, तो कितने कितने सीट जो हैं वो बटेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल जो है वो आरक्षण की श्रेणी जो है वो बनी है। फिर यहाँ पर बताया गया कि जो स्वतंत्रता सेनानी है जिनके पोता पोती नाती और ये सब जो आते हैं तो उनको जो है दो परसेंट, दो परसेंट का रिजर्वेशन मिलेगा। टोटल जो 810 पद हैं इनके लिए जो है वो हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है इसके बारे में बताया गया है। बाकी जो आपके, जो आपके दिव्यांगता की श्रेणी होती है जैसे दृष्टिबाधित, मूक मूक बाधिर, और फिर आप यहाँ पर है अस्थि, अस्थि दिव्यांग, फिर यहाँ पर है मनोविकार, तो इनके जो टोटल सीट हैं जो कि चार प्रतिशत जो है इनको रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो इनके श्रेणी में जो आपके रिजर्वेशन आते हैं दिव्यांगता श्रेणी में, तो इनके लिए जो टोटल पोस्ट यहाँ पर बताए गए हैं चार सौ इक्कीस, चार सौ दस, तीन सौ संतानवे, तीन सौ बानवे, यहाँ पर जो है वो टोटल पोस्ट जो है बताए गए। फिर हम यहाँ पर आगे चलेंगे तो यहाँ पर सैलरी के बारे में बताया गया, तो सैलरी इनको मिलेगा, मतलब प्रारंभिक सैलरी जो इनकी है तीस हज़ार पाँच सौ है। बाकी जो भी गवर्नमेंट के रूल या फिर अपडेट आते हैं तो उसके बाद जो है इनकी सैलरी बढ़ भी, जो, जो भी बढ़ने का प्रोसेस होता है वो आपके बढ़ेंगे। बाकी शुरुआती वेतन जो आपका है तीस हज़ार पाँच सौ जो है वो आपके वेतन है। फिर यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता के बारे में बताया गया, एलिजिबिलिटी के बारे में, तो आप बिहार राज्य के मूल निवासी हों ये आप ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पर आपके बताया गया कि पचास प्रतिशत अंकों के साथ जो सामान्य वर्ग के कैंडिडेट हैं उनको पचास प्रतिशत अंक के साथ उनका स्नातक होना चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन जो है होना चाहिए। और यहाँ पर बताया गया कि पाँच प्रतिशत का जो है वो आरक्षण का छूट, छूट जो है वो दिया जाएगा, जो कि अनुसूचित जाति, जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग। और यहाँ पर बताया गया कि महिला एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए जो है यहाँ पर जो है पाँच परसेंट का जो है वो आरक्षण जो है वो दिया जाएगा। मतलब जैसे कोई भी महिला हो या फिर जो जनरल जो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के व्यक्ति हों उनको भी जो है वो आपके पाँच प्रतिशत का जो है आरक्षण दिया जाएगा स्नातक के डिग्री में। तो यहाँ पर शायद पहली बार इस तरीके से मिल रहा है, जो कि ई डब्ल्यू एस को नॉर्मली नहीं मिलता था, लेकिन यहाँ पर जो है पाँच परसेंट का रिजर्वेशन जो है वो दिया जा, दिया जा रहा है। तो इसको आप जो है वो ध्यान रखिएगा ग्रेजुएशन का। बाकी इसके अलावा हम दूसरी क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप डी एल एड किए हों या फिर B T B T C ये सब किए हों, बी एड किए हों तो भी जो है आप एलिजिबल हों, बी एल एड किया हो या फिर B S C D Ed किया हो तो भी जो है आप इसके लिए जो है वो एलिजिबल हो। फिर यहाँ पर बताया गया कि वर्ष दो हज़ार बारह का या फिर दो हज़ार बारह के बाद का जो है आपने टेट क्वालिफाई है तो भी जो है वो आप एलिजिबल हैं, जो कि यहाँ पर नोट करके यहाँ पर बताया गया है कि आप बिहार सरकार द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा, केंद्र सरकार द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा, मतलब CTET या फिर बी टेट आप क्वालिफाई हैं तो आप जो है इसके लिए एलिजिबल हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। मतलब CTET और बिहार का टेट जो है दोनों पास एक कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल हैं। फिर यहाँ पर एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया तो देखिए टोटल आपके पास जो है वो आठ वर्ष का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो इस, इस ये, ये जो है आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर जो है इसी जो आपका ऊपर में हिंदी था वहीं जो है आपका यहाँ पर इंग्लिश है, तो आप ध्यान रखिएगा वहीं जो है यहाँ पर बताया गया।
फिर यहाँ पर बताया गया कि जो आपकी शैक्षणिक योग्यता है और जो भी आपका एक्सपीरियंस है, और यहाँ पर बताया गया कि बाईस चार दो हज़ार बाईस के पूर्व जो है वो आपका आठ वर्ष का जो है वो हो जाना चाहिए, मतलब आप एक्सपीरियंस आपका आठ वर्ष का मांगा है। तो यहाँ पर जो बाईस अप्रैल मतलब आपका फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है उस डेट तक जो है वो आपका आठ वर्ष का एक्सपीरियंस हो जाएगा, तभी जो है आप एलिजिबल होंगे। आठ वर्ष से थोड़ा सा भी कम होगा तो आपका आवेदन जो है वो रद्द कर दिया जाएगा, इस बात को जो है वो आप ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पर जो है उम्र सीमा के बारे में बताया गया कि आठ एक आठ अरे सॉरी एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक जो है वो आपके साठ वर्ष से जो है वो कम होनी चाहिए, अधिक मतलब अधिक उम्र जो है वो नहीं होना चाहिए, तभी जो है आप इसके लिए एलिजिबल हैं। कहीं ना कहीं मान लीजिए अब आपको पता है कि आठ वर्ष तक जो है वो रिटायर हो जाता है, तो रिटायर होने से पहले तक आपकी कुछ उम्र बची है, दो चार महीने की भी उम्र बची है, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं और फॉर्म भर के जो है आप इसके लिए जो है आप आवेदन जो है वो कर सकते हैं। फिर यहाँ पर जो आपका चयन का प्रक्रिया है, सिलेक्शन का प्रोसेस है, तो देखिए इसमें क्या है कि आपका मेरिट बेस पे नहीं होगा, बल्कि आपका जो है वो एग्जामिनेशन होगा और टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर रहेंगे, जो कि बहुविकल्पी ही जो है वो क्वेश्चन आपके रहेंगे। एक क्वेश्चन के जो है वो आपके एक नंबर जो है वो रहेगा। सामान्य अध्ययन के पचहत्तर अंक के जो है वो आपके सामान्य अध्ययन के परीक्षा होंगे। बाकी यहाँ पर डीएलएड विषय विषय के जो है वो आपके पचहत्तर अंक के जो है परीक्षा रहेंगे, मतलब सामान्य अध्ययन के पचहत्तर नंबर और डीएलएड विषय के जो है वो आपके पचहत्तर नंबर के टोटल डेढ़ सौ नंबर हो गए। एक प्रश्न का एक नंबर जो है आपको दिया जाएगा। निगेटिव मार्किंग का भी यहाँ पर प्रोसेस है, जो कि एक बट्टे चार आपका निगेटिव मार्किंग जो है वो रहेगा। फिर यहाँ पर जो टाइमिंग आपका रहेगा दो घंटे का रहेगा। और यहाँ पर ध्यान रखिए कि साक्षात्कार आपका नहीं होगा, मतलब इंटरव्यू आपका नहीं होगा, जो कि बहुत ही सही है, क्योंकि बहुत लोग का ऐसा मानना है और लगभग सही भी हकीकत भी रहता है कि इंटरव्यू में जो है वो आपका खेला जो है वो हो जाता है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि आपका इंटरव्यू जो है वो नहीं रहेगा, जो कि यहाँ पर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आप जो इसका परीक्षा देंगे जो टोटल डेढ़ सौ अंकों का रहेगा, इसमें क्या है कि आपको मिनिमम पासिंग नंबर का भी जो है यहाँ पर प्रावधान जो है वो किया गया है, जो कि समान वर्ग के कैंडिडेट के लिए जो है आपके डेढ़ सौ नंबर में जो डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा उसमें आप चालीस प्रतिशत नंबर और पिछड़ा वर्ग के कैंडिडेट के लिए छत्तीस पॉइंट फाइव प्रतिशत और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के कैंडिडेट के लिए चौंतीस प्रतिशत और जो अनुसूचित जाति जनजाति के व्यक्ति हैं या फिर महिलाओं या फिर जो पी एच कैंडिडेट हैं उनके लिए जो है बत्तीस प्रतिशत न्यूनतम प्राप्त अंक जो है वो कर, करना अनिवार्य है। यदि आप इससे कम नंबर लाते हैं तो आप फेल माने जाएंगे और इतना नंबर भी आप लाते हैं तो पास माने जाएंगे। हालांकि ये आप दावा नहीं कर सकते हैं कि आप इतना नंबर लाते हैं तो आपको जो है वो सर्विस मिलेगा, क्योंकि आपको सर्विस लेने के लिए जो है जो हाई मेरिट बनेगा उस मेरिट में जो है वो आपको आना पड़ेगा। बाकी इतना आप मिनिमम नंबर लाते हैं तो आप जो है पास माने जाएंगे। बाकी आप इसके बारे में जो है वो समझते हैं। फिर यहाँ पर जो है इसके बारे में भी बताया गया, आपको पता है कि जो जैसे दो व्यक्ति हैं उन दोनों का बराबर नंबर आ गया तो जिनका अधिक एज रहेगा उनको जो है वरीयता दिया जाएगा। बाकी यहाँ पर जो है वो प्रत्येक कोटि में जो है जो पिछड़े वर्ग के अत्यंत पिछड़े वर्ग के व्यक्ति होते हैं उनको भी जो है वो आपका दस परसेंट का रिजर्वेशन जो है बताया गया, जो हमने जो कि हमने ऊपर ही जो है वो डिस्कस कर लिया था। और यहाँ पर साफ साफ बताया गया कि आरक्षण जो मिलेगा वो बिहार राज्य के कैंडिडेट को ही मिलेगा। और ऊपर ही भी बताया गया था कि जो आवेदन कर सकते हैं वो आपके बिहार राज्य के लोग ही जो हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। बाकी दूसरे स्टेट के व्यक्ति जो हैं वो एलिजिबल नहीं है। फिर यहाँ पर जो है वो जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यहाँ पर जो आपकी रिजर्वेशन का प्रक्रिया है खास करके महिलाओं के लिए जिनका शादी हो गया है। तो यहाँ पर बताया गया कि आरक्षण का दावा करने वाली विवाहित महिलाओं जो जाति हैं और उनका जो भी जाति हो वो क्रीमी लेयर सहित प्रमाण पत्र जो है उनके पिता के नाम से होना चाहिए और उनका पता भी जो है वो उसमें निर्गत होना चाहिए। मतलब आप जो महिलाएँ हैं, जो शादीशुदा महिलाएँ हैं, वो जो है अपना फॉर्म भरेंगी तो वो अपना फॉर्म भरेंगी अपने पिताजी के नाम से और वहीं का जो है वो पता के नाम से। यदि इसके अलावा आप पति के नाम से फॉर्म भरती हैं तो आपका जो है आवेदन नहीं माना जाएगा और उसको जो है वो अस्वीकार कर दिया जाएगा। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। जो भी आरक्षण का आप लाभ लेंगी तब, यदि आपको लाभ नहीं लेना है तो आप इस तरीके से फॉर्म जो है वो आप भर सकते हैं। बाकी आप विवाहित हैं तो आप आप रिजर्वेशन के कैटेगरी में आती हैं तो आप ध्यान रखिएगा, आप अपना जो पिताजी के नाम से और जो भी उनका पता है उन्हीं के नाम से जो है आपको फॉर्म जो है वो भरना है। बाकी आप इसमें, इसके अलावा कुछ भी इसमें संशोधन करके भरते हैं तो आपको जो है इसका रिजर्वेशन का और जो भी आरक्षण का जो लाभ है वो आपको मतलब नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर जो है इसके बारे में ये बताया गया है। बाकी कमज़ोर आर्थिक रूप से जो कमज़ोर व्यक्ति होते हैं, मतलब ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं, उनको भी जो है वो आपके दस परसेंट के रिजर्वेशन का प्रक्रिया जो है इसमें जो है वो दिया गया है। बाकी आप फॉर्म भरेंगे तो आपको जो है कोड जो है वो देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए एस सी अनुसूचित जाति का व्यक्ति है तो उनके लिए दो कोड है, अनुसूचित जनजाति, अति पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति जो व्यक्ति हैं उनके लिए कोड तीन, चार, पाँच और सात जो है इस तरीके से दिया गया है। जनरल कैंडिडेट के लिए कोई भी कोड नहीं दिया गया क्योंकि उनको रिजर्वेशन जो है वो आपके नहीं दिए जाते हैं। तो इस बात को जो है वो आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर जो है इसके बारे में यही बताया गया है। फिर आगे हम यहाँ पर चलेंगे। बाकी ये जो आपके जो आरक्षण की बहुत सारी श्रेणियाँ होती हैं तो उसके बारे में बताया गया, तो आप कंप्लीट जो है पीडीएफ में आप पढ़ सकते हैं। फिर हम यहाँ पर इसके बाद हम चलेंगे आपके फॉर्म भरने का। तो फॉर्म भरने का आपका फीस हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो जो आपका शुल्क लगेगा वो आपका साढ़े सात सौ रुपये लगेगा जो जनरल कैंडिडेट व्यक्ति हैं। बाकी जो बिहार के मूल निवासी हैं और अनुसूचित जाति जनजाति के व्यक्ति हैं उनके लिए जो है आपके दो सौ रुपये जो है वो फीस लगेंगे। फिर यहाँ पर बताया गया कि जो आरक्षित वर्ग के बिहार के अस्थायी निवासी सभी आरक्षित और अनारक्षित वर्ग के व्यक्ति हैं, जो कि जो महिलाएँ हैं उनके लिए जो है वो दो सौ रुपये लगेगा। मतलब जो महिलाएँ हैं, जो बिहार की महिलाएँ हैं उनको दो सौ रुपये लगेगा, वो भले ही किसी कैटेगरी में हो। तो इस बात को आप ध्यान रखें। बाकी जो दिव्यांग कैटेगरी के व्यक्ति हैं उनके लिए जो है वो आपके दो सौ रुपये जो है वो फीस जो है वो रखे गए हैं। बाकी यहाँ पर ध्यान रखिएगा ओबीसी के लिए शायद कहीं नहीं बताया गया, तो लगभग उनका भी जो है वो आपकी फीस साढ़े सात सौ रुपये ही लगेंगे, या फिर यहाँ पर जो है लगभग इसी के बारे में जो है बताया गया है। बाकी इसके अलावा जो है वो ओबीसी वर्ग के लिए शायद नहीं जो है वो दिया गया है। तो यहाँ पर जो है वो आप शुल्क का देख सकते हैं, हो सकता है हमें ध्यान न हो या फिर हम न दे पा रहे हो, तो इसके शुल्क का जो है वो आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है आपके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने का डेट जो है बताया गया, जो कि हमने ऊपर ही बता दिया था कि अट्ठाईस तारीख से आपको फॉर्म भरने, इसी महीने से अट्ठाईस तारीख से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी चौ बाईस अप्रैल जो है वो आपके फॉर्म भरने का लास्ट डेट है। तो यहाँ पर जो इसी के बारे में बताया गया, आपको पता है कि फॉर्म जो भरेंगे आपको डाक के द्वारा कुछ भी आप भेजते हैं तो वो जो है आपका मान्य नहीं होगा, मतलब नहीं लिया जाएगा। और आप ये पेमेंट को जो है आप पेमेंट जो है आप ऑनलाइन ही कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है देखिए, यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सुधार, जैसे आप कुछ करेक्शन करना चाहते हैं तो आप क्या करेक्शन करना चाहते हैं और आयोग का निर्णय जो है वो क्या है यहाँ पर जो है बताया गया। जैसे मान लीजिए आप कुछ भी सुधार करना चाहते हैं, आप सुधार उसी टाइम तक कर सकते हैं जब आप फाइनल सबमिट नहीं किए, मतलब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको उस टाइम पर एडिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यदि आप एडिट नहीं करते हैं, आप मान लीजिए कुछ गलत कर दिए, आप एडिट करना चाहते हैं और आप वहाँ पर आप एडिट नहीं कर पाते हैं और फिर आप फाइनल जो है वो सबमिट कर देते हैं, फिर उसके बाद आप एडिट करने का सोचते हैं तो आप उस टाइम तक एडिट नहीं कर सकते हैं। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा, आप कुछ भी फॉर्म भरें तो अच्छे से ध्यान से देकर जो है आप फॉर्म भरें। मान लीजिए आप फाइनल सबमिट कर भी दिए हैं तो आप फिर से जो है फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन उस फॉर्म को जो है आपको रिजेक्ट करना पड़ेगा और आपका फीस जो है वो आपका कट जाएगा। मतलब फीस जो आपका, मतलब फीस जो आपका जमा रहेगा वो आपका फीस जो है वो आपका रिटर्न नहीं होगा। तो इस बात को आप ध्यान रखकर ही जो है आप फॉर्म भरें। और जैसे क्या है कि मान लीजिए आप उस फॉर्म को रिजेक्ट नहीं कर देते हैं और डबल फॉर्म भर देते हैं, तो ऐसा क्या होता है कि अधिकतर यही होता है कि आपके फाइनल फॉर्म जो होते हैं वही एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं, लेकिन इसमें क्या है कि आपके दोनों फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिए जाएंगे, मतलब आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो आप ध्यान रखिएगा, एक से अधिक आप फॉर्म भरें तो पीछे के जितने भी फॉर्म आपने भरा है फाइनल भी कर दिए तो भी आप जो है उसको रिजेक्ट करने के बाद ही जो है आप आगे का फॉर्म भरें। तो यहाँ पर जो है इसी के बारे में बताया गया। मान लीजिए जैसे कोई फॉर्म भर लेते हैं फिर फाइनल फिर उसको रिजेक्ट कर देते हैं, तो आप उसी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से जो है फॉर्म भर सकते हैं, कोई जो है आपका दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पर जो है इसी के बारे में बताया गया। बाकी पैसा आपको भुगतान वगैरह ये सब जो है बताया गया है, कुछ भी पेंडिंग होता है, नहीं सबमिट हो पाता है तो ये आपकी गलती है, आयोग जो है वो आपका पैसा रिफंड जो है वो नहीं करेगा। इसीलिए आप जो है इस बातों को ध्यान रखकर ही जो है और फॉर्म भरे। बाकी यहाँ पर बताया गया कि जो आपका मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी है, वो आप, आप अधिकतर यूज करते हैं वहीं रखें, क्योंकि भविष्य में इसका ज़रूरत भी जो है वो आपका पड़ सकता है। तो यहाँ पर जो इसके बारे में बताया गया, बाकी आप कंप्लीट जो है पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर एक पेज जो है इसी के बारे में बताया गया है फॉर्म भरने का, कि आप स्टेप वाइज जो है बताया गया है कि किस तरीके से आपको जो है फॉर्म भरना है और हर एक डॉक्यूमेंट जो है वो किस तरीके से लगाना है। अब यहाँ पर देखिए कि इसके अलावा भी आपको आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आयोग का ये नंबर है और यहाँ से जो है आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर डेट टाइम भी बताया गया समय कि सोमवार से शुक्रवार तक और दस से पाँच बजे, मतलब सुबह के दस बजे से शाम के पाँच बजे तक जो है आप आयोग को कॉल कर सकते हैं, जो कि सोमवार से शुक्रवार तक कॉल करना है। और ध्यान रखिएगा कि आपको छुट्टी के दिन जो है कॉल नहीं करना है। कुछ भी कन्फ्यूजन है आप इस नंबर पे जो है कॉल कर सकते हैं। अब फ़ोन लगे या फिर ना लगे अब ये तो अब पता नहीं। तो यहाँ पर जो है इसी के बारे में था। तो यहाँ पर जो है हमने लगभग कंप्लीट हर एक बारे में जो है वो डिस्कस कर लिया। बाकी आप पीडीएफ जो तीनों पीडीएफ था उसको आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और उसमें कंप्लीट जो कोई भी कन्फ्यूजन है वो आप वहाँ से जो है वो अपना देख सकते हैं। बाकी इसके अलावा भी आपका कोई क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में जो है वो आप कर सकते हैं, शायद हमें मालूम हो तो हम उसका रिप्लाई जो है वो दे सकते हैं। बाकी आप कहीं ना कहीं फॉर्म भरेंगे तो आप भरते ही चले जाएंगे, कोई उतना भी जो है वो आपका कठिन नहीं है। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बाकी अदर स्टेट के कैंडिडेट जो हैं वो इसमें एलिजिबल नहीं है। लगभग हर एक बात, हर एक बारे में जो है वो हमने बात डिस्कस कर लिया। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। बाकी जो कोई भी अपडेट या फिर कहीं वैकेंसी या फिर नोटिफिकेशन आता है या फिर कुछ भी बदलाव या फिर कुछ भी इन्फॉर्मेशन आता है तो हम शेयर कर देंगे। यदि अभी तक जो है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो बिल्कुल कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best. Thank you for listening, God bless you all, thank you.